हेलो एवरीवान वेलकम बैक टू मैं चैनल मैं हूँ अंजली और अंजली इस लाइफस्टाइल में आप सभी का स्वागत है आज है मंडे मंडे में विक डेज शुरू हो गए हमारे सब के बट अभी वह पहले वाया विक डेज नहीं है अभी सब का वर्क फॉर्म होम शुरू प्रोना की वज़े से तो फिर नॉर्मल शुरू है रूटीन और अभी मेड वाकरा कोई भी नहीं आ रहे है घर में तो सारे और काम हमें ही करने पड़ रहे खुद तो उसमें बहुत सारा टाइम हमारा जा रहा है और लेडिस का तो अभी मैंने सोचा है कि अभी आधे काम हो गए है मेरे बागे की काम बचे है उसमें हाज में आपको दिखाने वाली हूँ कबड अरेजमेंट तो मैं मेरे हजबन के कबड के अरेजमेंट आज आपको मैं शेयर करूंगी आपके साथ काफी टाइम से मेरा जो कबड वो लगाए नहीं क्योंकि मैं वन मन्त पहले दुब तो सोचा कब दिन निकलेगा तो वो दिन आज आई ही गया है तो मैं आज वो कबड उनका अरेंज करूंगी और उसी के साथ आपको टिप्स भी पताऊंगी कि कबड कैसे अरेंज किया जाता है मैं इसके वहले भी छोटा सा वीडियो मिन्स डाला था उनके ही कबड का जस्ट कर दूगी तो फिर चलो स्टार्ट करते हैं उसके पहले मैं अब पी रहें स्मूधी यह बनाना स्मूधी है है बहुत टेस्टी बनी है तो तब तक आप स्मूधी का वीडियो देखके आए तो मिलते और आपको और दाल सकते हो और आपको और दाद स्वीट चाहिए तो आप इसमें हनी भी डाल सकते हैं और मैंने आप एक कप लिया है दूद्ध तो चलो बनाना स्टार्ट करते हैं ब्लेंडर में हम बनाना को दाल देते हैं उसके बाद और ट्राइब प्रूट्स 1 तेबल स्पन पीनट बटर उसके पाद डालते हैं दूद्ध फ्रीज का ठंडा हो तो जादा बेटर रहता है उससे स्मूदी का टेस्ट और ज़्यादा अच्छा था है तो चलो इसको हम ब्ले तो यहाँ पर स्मूदी बन के लिए आप देख सेकते हैं कितने अच्छी स्मूदी बन है वाव आप देख सकते हैं कितना मेसी हो गया है मेरा कबड़ इनका कबड़ यहाँ तक पूरे कपड़े पूरे खराब हो गया है वहीं जो हम टावल करते हैं और उसके बाद आने के बाद जो आलसी बनाता है उसकी वज़े से यह सब हुआ है तो यह सब आयन की हुए कपड़े हैं लेकिन इसकी हालत बहुत ही खराब है इसलिए आज का ही मेकर करूंगी मैं यह सारी बास्केट से इसमें मैंने अलग- चाहिए पावल कर रही थी पैकिंग कर रही थी तो मुझे कई जगा नहीं मेली तो मैंने इनके कबड में मेरे साडिया भी डाल दी थी और नीचे वाले सेक्ष्ण में भी कुछ जो विंटर के कपड़े और अले तो अब हैं यह सब स्वाटोड करके आपको दिखाती मैं अब दिखाती मैं झाल यूल तो चुल अभी हम एक एक चीज सॉट ओट करते हैं यह तीन बास्केट से इसमें से मैं यह वाली बास्केट लेती हूँ इसमें देखो पैट और शर्ट सब कुछ चीजे हैं तो सबसे इंपोर्टन लीडर देख सकते हैं मैंने कुछ कॉलर टीशिट यहां पर जो है इसके पहले से ही वह फोल्ड करके रखे हैं जो अच्छे हो मैं एज इट इस रखती हूँ और उसके बाद मैं बताती हूँ कि कॉलर टीशिट की जो यह है फोल्ड कैसे की जाती है कि अच्छे है जो यह है जाती हूँ कि जो यह है जो यह है जाती है इस टाइप से फोल्ड करके हमें सारे जो कॉलर टीशिट है वह फोल्ड करके इस तरह से हमें रखने हैं इससे क्या होगा कि जो हमारे कपड़ों की कॉलिट है वह भी खराब नहीं होंगी और कपड़े एज इस रहेंगे तो एससे मैंने थ्री फोल्ड किया है ताकि इस बासकेट में अच्छे से सेट हो के आजए तो इसी तरह से हमें और कॉलर टी-शिट सेट करके रखने हैं कि अब देख सकते हैं यहां पे औल कॉलर टी-शिट की मैंने यहां पर फोडलिंग करके रखी है और मैंने उसी के साथ इसको लेबल भी किया है कॉलर टी-शिट करके आप भी अपने घर में जो वाइट पैजे से उसमें लिक के रख सकते ताकि इजी हो जाए कोई भी जब कप इसको लेबलिंग किया है इसे ही मैंने सब बास्केट को किया है अब यह थोड़े से आउट्डोर टी-शिट है अच्छे बाहर पहनने के लिए तो यह भी हम एक अलब बास्केट में ही इसको रखेंगे इसकी भी फोल्डिंग उसी टाइप करनी है सारे टी-शिट के मेहाँ रखना इसको है इसीको भी फोल्डिंग करके रखना है क्योंकि आप नहींbereich बास्केट साठी को हाइड कि और यह उसको फोल्डिंग को स moi अं तरह से अब टी-शिट देसे हम सारे कर लेंगे कि ऐप अभी हम डेलियूज की टीशर्ट की जो है वो फोल्डिंग करेंगे सेम ही करनी है बट अलग-अलग सॉट आउट करके रखेंगे तो बेटर रहेगा क्योंकि डेलियूज के जो टीशर्ट से वो घर में पहनने के लिए होती है मिक्स एन मैच ना हो इसलिए मैंने अलग-अलग तीन बास्केट बनाई है तो यह है डेलियूज की टीशर्ट आउट्डोर टीशर्ट अलग से रखेंगे तो गर-गर की कहानी है कि सबकी घर में मेंटेन तो रहता नहीं है यह इसलिए हमें बारबर करना ही पड़ता है फिर भी थोड़ा बहुत मेंटेन रह जाता है अब हम आल शर्ट निकार लेगे पहले तो हमें क्या करना है कि जो शर्ट अच्छ है फोल्ड की आयन हुए है उसको साइड में रखते हैं फिर मैं चेक करूंगी उसमें से भी कुछ मैसे होंगी तो हम देखेए है और जिन शर्ट की पोल्डिंग नहीं हुए है अब अभी तक उसको हम करेंगे कीछे टोब कुछ कूछ बेना कोलिंग के बीर हैंगरम रखते हुए है कि ही तो अभी मैं आपको दिखतीओ कि कैसे यह चैर्ट कवार्त की जाते हैं अब यह वन टाइम पहने हुए शॉर्ट से तो सब जेंट्स चो है वो एक बार रिपीट जरूर करते हैं शॉर्ट तो इसलिए यह ऐसे हैं अब इसके हम बटन्स इसको लगा लेंगे एक बार अल्टरनेट करके हम बटन्स को लगा लेंगे कॉलर कठीक करते हैं इसको थोड़ा सा अच्छा कर लेते हैं ताकि यह प्रेस के जैसा दिखें तो हम हमारे कपड़े जब अच्छे रखते हैं तो हमें अच्छे ही मिलते हैं फिर वह नेक्ट टैम पहनने का मन करता है य अधर वह व neural टाम पह ने के में लटका देती हूं, अब इसको मैं एक हैंगर में लटका देती हूं, इस तरह से सारे जो फोल्डिंग वाले करने वाले शॉट है उसको हैंगर में हम लटका देंगे, तो चलो, अभी मैं आपको फूल्डियूस के जो कपड़े हैं, उसके कैसे फूल्डिया जाता है, वहीं बताती हूं, यह लॉंग स्यूस के टीशर्ट से, और इसको मैं बास्केट में नहीं रखने वाले हूं, क्योंकि अभी समर शुरू हो गया है, तो यह लॉंग स्यूस के कपड़े जो है, यह पहनने में नहीं आते, तो फिर इसको मैं फोल्ड करके, अच्छे से, इसको मैं एक बैग में भ इसको मैं बास्केट नहीं बनाई, क्योंकि यह पैंट जो है, यह कभी भी निकालते हैं हम, इसलिए, इसको मैं ऐसे ही फोल्ड करके रखने वाली हूं, अभी जाते हैं जीम के टीशर्स के और, यह जीम के टीशर्स है, जीम के कपड़े भी अच्छे रखना बहुत ज़रूर है, क्योंकि जब भी हम जीम जाते हैं, तो हमें टीशर्स या फिर हमारे जो कपड़े, जीम के, वो नहीं मिद्धे, इसलिए, जीम के कपड़ों का अलग बास्के रखना बहुत ज़रूर है, इसको भी ऐसे ख्रीफ फोल्ड करके हम रख देंगे, मैंने आप इनर वियर के लिए दो बास्केट बने, एक बनियन और एक अलडर वियर के लिए, तो इनर वियर के फोल्डिंग हमें इस तरह से करनी है, एक, दो, ऐसे हमें फोल्डिंग्स करनी है इसकी, और इसके बाद हमें इसका रोल बनाना है, इस टाइप का रोल बना के हमें इसमें रखना है, यह वाली बास्केट में हमारे अभी 5 और 3 आएंगे, मैं 8 से 9 इसमें हमारे इनर वियर आते हैं, तो इतनी बास्केट काफी है, बनियन के लिए, अंडर वियर के लिए मैंने बनाई है बास्केट, इसमें भी और आएगा, साथ से आथ, यहाँ पर जीन्स की फोल्डिंग्स करते हैं हम, यह भी नॉर्मल तरीके से हमें करनी है, क्योंकि सब के पास जादा ही जीन्स होते हैं, पैंट्स, क्योंकि इतने अब हो सकता है, इसलिए, कभी भी जीन्स को बास्केट में नहीं रखना है, या तो आफ हैंगर में रख सकते हैं, या फिर इसको ऐसे ही फोल्ड करके, रख सकते हैं अब बारी कि आती है बिंतर वियर्स की तो आपको पता है कि आप जो विंटर वियर्स है वह अभी पहनने का कोई गर्मी शुरू हो गई तो इसको भी हमें पैकिंग करके अच्छे से बैग में रखना है थे इसकी फोल्डिंग देखिया इस तरह से करने है हमें इसकी भी थ्री फोल्डिंग समय करनी है इस तरह से और मैं एक दूसर टाइप आपको बताती है फोल्डिंग का कि आपके जो कपड़े है उसकी स्पेस कम करने के लिए आप दूसरे तरीके से भी इसको फोल्ड कर सकते हैं तो हमारी स्पेस भी कम लगेगी और कपड़े भी अच्छे से रहेगे जब हम विंटर शुरू होगा तब निकालेंगे इसको इस तरह से फोल्ड करनी है और उसके बाद हमें यह जो हमारी कैप है जो कैप वाले कपड़े हैं उसको ऐसे फोल्ड किया जाता है इस तरह से हमारी फोल्ड लिंग हो गए है आप देख सकते हैं बहुत ही कम स्पेस लगेगी इसको सॉक्स के कैसी फोल्ड लिंग करनी है यह भी एक बार मैं आपको बता देती हूँ और आप सॉक्स के लिए ऐसी बास्केट भी बना सकते हैं मेरे पास अब एक्स्रा नहीं है इसलिए मैं साइड में रख दूंगे सॉक्स कि बहुत ही इजी है कि सॉक्स एक के उपर एक ऐसे रखने हैं हमें इस तरह से इसको यहां से फोल्ड करके लेके जाना है हमें यहां तब इसके बाद इसको एक सॉक्स को ऐसे फोल्ड करना है तो इस तरह से सॉक्स की जो पेर है इधर उदर नहीं जाएगी और हमारे जो सॉक्स है वह अच्छे से भी रहेंगे यह देखिए कितने अच्छे से जो कपड़े लटका हुए हैंगर में बहुत अच्छे से दीख रहा है कॉलर टीशर्ट फैंसी टीशर्ट डेल्यूज टीशर्ट आपको जैसे कपड़े हैं उसके अकॉर्डिंग आप बास्केट पे नेम डाल सकते हैं तो यह बहुत ही अच्छा लग रहा है यहां पर मैंने नाइट पैंट्स रखे हैं हाफ एंट फॉन यहां पर कुछ चीज़े रखे हैं पर्फ्यूम एन ओल क्रीम ऑईल जो भी में हम यूज करते हैं डेली वो चीज़े यहां पर रखें एक बॉक्स में थर्ड बॉक्स में यहां पर मैंने फूल स्लीव की टीशिट रखें क्योंकि यह ज्यादा यूज में नहीं आएंगे इसलिए इसको थोड़ा नीचे ही रखा है अंदर यहां पर जो कपड़े हम यूज ही नहीं करते वह रखे हैं यहां पर इनके जीम की टीशिट से और सबसे लास्ट बॉक्स जो बड़ा है थोड़ा इसलिए यहां पर मैंने पैंट्स और्गनाइज किये हैं तो आसनी से यहां से निकाल सकते हैं और लास्ट इधर अंडर्वेर और अंडर इनर्वेर रखें इस तरह सी है मैनेजबल हमारा कपड़ और्गनाइजेशन हो ग तो आपको कैसे लगा अरेंजमेंट कबड का और जो मैने चुटे-चुटे टिश बहुत के शेयर के वह भी कैसे लगे वह मुझे जबर बताना और ऐसे ही आप अरेंजबल सकतें आपके भी घर में जो कबड़ है वह जो मैंने बास्केट ली थी वह मैंने एक लोकल शॉप स आपको ऐसे भी लेकर आपका कबड आरेंज कर सकते हैं और चोड़ी चोड़ी चीज़े रखने के लिए भी छोटे बॉक्स आते हैं अब ही देखती हैं अमेजोन पर जाके लिंक मिलेगी तो ही मैं शेयर कर पाऊंगे क्योंकि अमेजोन भी वर्क नहीं कर रहा है कोरोना की वज़े से और हो सकता है तो फिर मैं करने की कोशिश करती हूं आप एक बार अपने घर का कबड ऐसी अरेंज करके फोटो मैंने साथ जरूर शेयर करना तो चलो तब तक के लिए बबाई मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ ऐसे मेरे साथ बने रहने के लिए थैंक्यू और अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आएक तो जरूर बनता है तो फ्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है हुआ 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 है